दोस्तों, जो एक और बड़ी फाइट है ऑन UFC 298 वो है Robert WHITTAKER versus Borrachinha Paulo Costa. और ये फाइट दोस्तों बुक हुई है लगभग एक साल में दूसरी बार। जब लास्ट टाइम ये फाइट बुक हुई थी तो उस टाइम पे जहाँ पे एक तरफ WHITTAKER ट्रेनिंग कर रहे थे, पसीना बहा रहे थे, वेट लूज कर रहे थे, और दूसरी तरफ कोस्टा Instagram पे, ट्विटर पे मैसेज कर रहे थे, वॉर लड़ रहे थे विद UFC कि कैसे वो इस फाइट के लिए रेडी नहीं है, उन्हें और पैसा चाहिए, उन्हें और बड़ा कॉन्ट्रैक्ट चाहिए। और अल्टीमेटली फाइट नहीं हो पाई, जो कि बहुत ही एक, एक सैड था फॉर WHITTAKER फ्रैंकली। उस फाइट के बाद जो फाइट नहीं हो पाई, उसके बाद WHITTAKER ने फाइट की against the current champion du Plessis, और वो फाइट वो हार गए। और उसके बाद जो ये फाइट फिर से बुक हुई है, मैं मुझे मन में ऐसा लगा कि कितनी वियर्ड बात है। अ, एक टाइम था और शायद साल डेढ़ साल पहले ही, जहाँ पे शायद ये बात फिक्स थी कि जो नंबर वन गाय है इस डिवीजन का फॉर मिडलवेट डिवीजन UFC, वो है अडेसानिया, और जो, जो नंबर दो गाय है वो है WHITTAKER। और उसके बाद अपनी बेल्ट हार गई अडेसानिया अगेंस्ट एलेक्स परेरा, फिर एलेक्स परेरा फिर से अपनी बेल्ट हार गए फर्स्ट डिफेंस में अगेंस्ट अडेसानिया, फिर अपनी बेल्ट हार गए अडेसानिया अगेंस्ट शॉन स्ट्रिकलैंड, और फिर लास्ट टाइम शॉन अपनी बेल्ट हार गए और हमारे पास अपना नया चैंपियन है जो कि है डुप्लेसी। सो जो एक ऑरा था, जो एक, एक रेस्पेक्ट थी फॉर WHITTAKER कि यार हाँ ठीक है फॉर्मर चैंपियन है और अब शायद नंबर दो गाय है, नंबर टू यू नो फाइटर है इस डिवीजन के लिए, नंबर वन है अडेसानिया, और अब वो चीज़ नहीं रही। लेकिन इस पूरे कहानी में जहाँ पे बेल्ट अपने यू नो ऑनर को चेंज कर रही है, हाथ बदल रही है, एक बात साफ थी कि शायद WHITTAKER का जो सपना था फिर से चैंपियन बनने का, वो शायद अब नहीं पूरा हो पाएगा। लेकिन जब अब मैंने जो उनके लास्ट कुछ दिनों में जो मैंने इंटरव्यूज़ देखे हैं, जो पढ़ा है उनके बारे में, I feel कि अगर कोई एक इंसान ऐसा है इन UFC जो कि फिर से अपने कैरियर को राइट ट्रैक पे ला सकता है, वो शायद WHITTAKER ही है। और ऐसा भी इसलिए नहीं कह रहा बिकॉज WHITTAKER फॉर्मर चैंपियन थे या because you know I am his fan, जो कि ऑब्वियसली है, लेकिन ऐसा इसलिए बिकॉज जो, जो, जो रीज़न, जो लॉजिक दिया WHITTAKER ने कि क्यों अब वो बेहतर फाइटर हैं, क्यों अब वो ये फाइट जीतेंगे अगेंस्ट यू नो बोहाशिनिया, it makes sense. You know WHITTAKER एक बहुत ही लॉजिकल फाइटर हैं और अगर वो चैंपियन नहीं बन सकते तो आई थिंक वो ऐसे पहले फाइटर होंगे जो बोले कि यार I am done with UFC, I am done with fighting, because वो फाइट कर रहे हैं, बिकॉज वो लड़ रहे हैं, तो इसका मतलब साफ है कि he can be champ again. और फिजिकली ही इज़ गुड, उनकी एज भी ठीक ठाक है, सो हर चीज़ उनके यू नो उनके सपोर्ट में है।
सिवाय this fight against Paulo Costa. Paulo Costa चाहे कैसे भी फाइटर हों, और हमने उनकी खूब बुराई की इस चैनल पे कि कैसे उनकी लॉस के बाद अगेंस्ट अडेसानिया, जिस हिसाब से उन्होंने अपने करियर को मैनेज किया है या डिसमैनेज किया है, मिसमैनेज किया है, <laughs> डिसमैनेज किया है, मिसमैनेज किया है, अ, ऐसा बहुत कम लोगों ने किया है। वो बहुत ही अच्छी पोजीशन में थे और वो चाहते तो फिर से एक बार बेल्ट के लिए फाइट कर सकते थे बहुत जल्दी, बट उन्होंने के इश्यूज ऑफ कॉन्टैक्ट इश्यूज, ये इशू, वेट इश्यूज, फलाना इशू, ढमका इशू, उनका पूरा करियर है इतने इतने से बिल्कुल हिचकोले खा रहा है, आगे पीछे आगे पीछे, वो, पर वो आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। तो उनके लिए भी ये फाइट जीतना बहुत ज़रूरी है। और आई थिंक ये बात समझते होंगे कोस्टा कि ऑल दोज मेम्स, जोक्स, वो सब फन है, अल्टीमेटली उन्हें ये फाइट, उन्हें बड़ी फाइट जीतनी पड़ेगी। यू नो, हराना लास्ट फाइट में ल्यूक रॉकहोल्ड को, आई थिंक वो बड़ी फाइट, शायद उनकी लास्ट फाइट थी वो। No, it's a good fight, it was a good fight, but क्या वो बेस्ट परफॉर्मेंस था WHITTAKER का, सॉरी कोस्टा का? आई डोंट थिंक सो। और यहाँ पे फॉर्मर चैंपियन को हराना, यस, वो एक बहुत बड़ी बात होगी। ल्यूक रॉकहोल्ड उस टाइम पे जब उनकी फाइट हुई थी, वो ही was just a you know done fighter, बस वो फाइट कर रहे थे, पैसे के लिए फाइट कर रहे थे, नॉट बिकम चैंपियन। WHITTAKER एक डिफरेंट ब्रीड है। WHITTAKER को पूरा भरोसा है अपने आप पे, और फ्रैंकली मुझे भरोसा है उन पे कि he can turn around, he can come back and become a champion once again. और खासकर तब जब उनका जो मेन अपोनेंट है अडेसानिया, वो नहीं है चैंपियन अगेन। और हाँ, आप लोग बोलेंगे यार what you talking about, अभी अभी वो फाइट हारे हैं against du Plessis, so how can you think he become champion again? और ऐसा इसलिए बिकॉज WHITTAKER के पास वो सारी चीज़ें हैं जो कि होने चाहिए कंप्लीट फाइटर में। जो लास्ट फाइट में हुआ, again whatever injury, not prepared, whatever, I think WHITTAKER एक ऐसे फाइटर हैं जो एक टफेस्ट टफेस्ट फाइट में भी वो वहाँ से जीत कर बाहर निकल सकते हैं। सो यस, कोस्टा एक बड़े फाइटर हैं, आई एम श्योर ये फाइट फंसेगी, यहाँ पे बहुत बड़ी वॉर होगी, but WHITTAKER ultimately can win this fight. और again this is the question, जो फैंस हैं WHITTAKER के, फ्रैंकली वो वेट कर रहे हैं इस फाइट का, एक उनकी एक कमबैक फाइट का, और कोस्टा के फैंस ऑब्वियसली वेट कर रहे हैं फिर से उनकी बॉडी देखने का, ऑब्वियसली उनकी फाइट जीतने का। सो यस दोस्तों, इट्स इंटरेस्टिंग फाइट फ्रैंकली मेरे हिसाब से ये बहुत ही क्रिटिकल फाइट है इस डिवीजन में। जो पूरी डिवीजन है वो हो चुकी है पूरी उथल पुथल। कौन होगा नेक्स्ट कंटेंडर, क्या वो होंगे अडेसानिया, क्या वो होंगे शॉन, फिर से एक बार रीमैच, या फिर यहाँ पे जो फाइटर जीतेगा एक बड़ी स्टेटमेंट देगा, एक, एक स्ट्रॉन्ग विन देगा, क्या वो होगा next? You never know. But यहाँ पे WHITTAKER का, WHITTAKER का ये फाइट जीतना बहुत ज़रूरी होगा उनके करियर के लिए फ्रैंकली। um, ये फाइट अगर हार गए कोस्टा तो यू नो कुछ भी एक्सक्यूज़ दे देंगे कि मैंने ज़्यादा पानी पी लिया था, मैंने दूध नहीं पिया था, रात में सो नहीं पाया था, या मैंने ज़्यादा गोलगप्पे खा लिए थे, वट एवर। बट WHITTAKER एक्सक्यूज़ नहीं देते और इसलिए उनके लिए ये फाइट जीतना बहुत ज़रूरी होगा। Kind of weird you know reason. But दोस्तों anyway, you know the emotions, you know what I am saying. दोस्तों anyway, very excited for this fight, can't wait, rooting for WHITTAKER. Let's see क्या होगा, क्या फिर से बॉबी नकल्स फिर से एक बार आ सकते हैं अपनी फॉर्म में।
Will see very soon. दोस्तों, व्हाट डू यू थिंक, क्या पॉसिबल है कि ये फाइट जीत के WHITTAKER फिर से आगे आएंगे और करेंगे फाइट फिर से बेल्ट के लिए? आप मुझे बताइए कमेंट्स के अंदर। मिलते हैं next time, take care, bye bye.